नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGET 1 पे। मैं हूं अमृता और आज इस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो है BROWN ALGAE. तो एल्गी के अंतर्गत आपका पार्ट सिक्स है और इसके पहले from part one to part five we have deep discussed about structure, classification and economic importance of algae. And in the previous video we have discussed about cyanobacteria. और ये जो आपकी वीडियो है पार्ट सिक्स, इसमें हम बात करेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ BROWN ALGAE के बारे में, यानी कि हम आज बात करेंगे characteristic of brown algae, structure of brown algae and categorisation of brown algae. तो ये सारी चीज़ें जो आपकी TGT biology के सेक्शन के अंतर्गत आते हैं, जहाँ पे आपने बॉटनी का सेक्शन अगर देखा होगा तो कई सारा एरिया है जो एल्गी ने कवर किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जितने भी कंटेंट है from green algae to brown algae और रेड एल्गी, तो ये सारी चीज़ें आपको काफ़ी डीप में पढ़नी है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा एरिया कवर किया है एल्गी ने। तो यहाँ से डेफिनेट है कि आपको कहीं ना कहीं क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिले। और हमने पूरी कोशिश की है कि अपने इस वीडियो में आपको जनरल से स्पेसिफिक तक चीज़ें यहाँ पे मिले, यानी कि छोटे से कॉन्साइज वे में आपने, हालांकि सब लोग ग्रेजुएशन कर कर आए हैं तो सबका कॉन्सेप्ट तो क्लियर ही होगा, लेकिन कुछ ऐसे टॉपिक हैं जहाँ पे आपको सच में थोड़ा सा एफर्ट करने की ज़रूरत है। तो वो सी वो सारी चीज़ें हमने आपको बिल्कुल कॉन्साइज वे में प्रोवाइड की है, ठीक है। टेबल के फॉर्म में आपने देखा कि कितने easily within half an hour हमने छः के छः डिविजन्स डिस्कस कर लिए जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, यानी कि रिजर्व फूड मटेरियल, ठीक है, पिगमेंटेशन और किस टाइप का कंपोनेंट पाया जाता है सेल वॉल के अंदर, ये सारी चीज़ें हमने वहाँ पे डिस्कस करी थी, ठीक है, वीडियो नंबर थ्री में। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे characteristic features of brown algae. तो गाइज़ एक रिक्वेस्ट आप सभी से कि अगर आप वीडियो देख रहे हैं और आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, जिसके द्वारा आपको हमारे द्वारा लेटेस्ट जो अपडेट है वो पता चलती रहे। और अगर आप हमारे telegram channel से जुड़ना चाहते हैं और हमारे द्वारा daily PDF पाना चाहते हैं TGT biology के अंतर्गत, तो आपको करना ये है कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा हमारे telegram channel का, तो आप उस पर क्लिक करके हमारे telegram channel के साथ में ऐड हो सकते हैं। और अगर आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल है, आपने कभी telegram channel नहीं यूज़ करा है, तो आपको करना ये है कि प्ले स्टोर में जा कर के आपको टेलीग्राम लिखना है सर्च बॉक्स में, और वहाँ से आपको टेलीग्राम का आइकॉन मिलेगा फिरोज़ी कलर का, ठीक है। तो सर्कुलर सा आइकॉन है जिसे आपको क्लिक करना है। वहाँ पे इंस्टॉल पे अगर आप क्लिक करते हैं तो टेलीग्राम इंस्टॉल हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद आपको उसके अंदर डेटा अपना डालना है और फिर आपको आकर क्लिक करना है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे। जैसे आ, उसके बाद आप ऐड हो सकते हैं हमारे telegram channel के साथ में और पा सकते हैं आप daily PDF TGT biology के अंतर्गत। और अगर आप सीडीपी के नोट्स चाहते हैं, सीडीपी के पीडीएफ चाहते हैं, क्वेश्चन चाहते हैं, एनवायरमेंटल के क्वेश्चन चाहते हैं, अगर आप UPTET, CTET, DSSSB, KVS, NVS, TGT या PGT की preparation कर रहे हैं तो ज़रूर जुड़े हमारे चैनल के साथ में। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले जब हम BROWN ALGAE की एल्गी की बात कर रहे हैं तो हमें वो चीज़ें पता हैं जो हमने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ी थी, वो सभी जानते हैं। वो चीज़ें हम यहाँ पे पहले बात करते हैं और उसके बाद फिर हम डीप में डिस्कस डिस्कस करेंगे कि क्या चीज़ें हैं जो आपको एक्स्ट्रा जाननी है। तो फ्रॉम ऑन इलेवन और ट्वेल्थ क्लास आपने जो पढ़ा था वो ये था कि BROWN ALGAE जो होते हैं वो यूकैरियोटिक मराइन ऑर्गेनिजम्स होते हैं, क्रिएचर्स होते हैं, जिनके पास जो कलर होता है या पिगमेंट होता है वो होता है क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी और फ्यूकोजेंथिन अबेंडेंट अमाउंट में होता है। और इसी पिगमेंट यानी फ्यूकोजेंथिन की वजह से जो BROWN ALGAE है वो ब्राउन नज़र आता है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग is कि फाइकोकोलॉइड एक ऐसा फाइकोकोलॉइड एलिजिन होता है उसकी सेल वॉल के अंदर जो उन्हें मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, ठीक है। रिजर्व फूड मटेरियल के रूप में देखा जाए तो इसके अंदर पाया जाता है laminarin and that is a polysaccharide, ठीक है, sorry that is a monosaccharide starch, ठीक है, सॉरी मोनोसेकेराइड। तो आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है कि जो रिजर्व फूड मटेरियल है वो एक स्टार्च है और साथ ही साथ थोड़े से अमाउंट में लिपिड भी पाया जाता है। तो ये चीज़ें भी आपको याद रखनी है और जो रेशियो होता है उसका होता है फाइव इज टू वन, ठीक है। चलिए अब डीप में डिस्कस करते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ BROWN ALGAE. सबसे पहली बात कि जो BROWN ALGAE है वो करीबन 2000 के जो स्पीशीज़ हैं वो पूरे वर्ल्ड में एग्जिस्ट करती हैं BROWN ALGAE की, ठीक है। और जो BROWN ALGAE हैं मोस्टली मराइन होते हैं और ये पाए जाते हैं उन रीजन्स में जहाँ पे जहाँ पे लो टाइड होती है और या कोल्डर कोल्डर एरियाज़ होते हैं, जैसे कि जो डीप जो डेप्थ होती है सी की वहाँ पे जहाँ पे थोड़ी सी ठंडक पाई जाती है वहाँ पे BROWN ALGAE एग्जिस्ट करते हैं। एक चीज़ और आपको ध्यान देना है कि जो ब्राउन एल्गीज हैं वो हमेशा हमेशा मल्टीसेलुलर होते हैं। कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म ब्राउन, BROWN ALGAE का नहीं मिलेगा जो कि यूनिसेलुलर हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। एक्सेप्शन में भी आपको सिंगल सेल का कोई भी ऑर्गेनिज्म नहीं मिलेगा BROWN ALGAE में, ठीक है। ये चीज़ भी आपके क्वेश्चन में आ सकती है। तो आपको ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं गाइज वही चीज़ें डिस्टर्ब करती हैं एग्जाम्स में, क्योंकि आप उन्हें जनरली स्किप कर जाते हैं कि हाँ ये तो सभी को पता है, लेकिन वही जब एग्जाम्स में आ जाते हैं तो फिर माइंड में रिकॉल करने में काफ़ी दिक्कत होती है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें पे आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट स्ट्रक्चर की बात करी जाए तो जो बॉडी का स्ट्रक्चर होता है BROWN ALGAE का वो फिलामेंटस होता है लोअर फॉर्म्स में, यानी कि जो लोअर एल्गीज होते हैं छोटे फॉर्म्स में उनका जो स्ट्रक्चर होता है फिलामेंटस होता है, जैसे कि एक्टोकार्पस, ठीक है। लेकिन जो बड़े एल्गीज होते हैं जैसे कि सॉर्गेसम, लैमिनेरिया, फ्यूकस, माइक्रोसिस्टिस, इनका जो स्ट्रक्चर होता है वो बड़ा होता है, पैरेन्काइमेटस स्ट्रक्चर होता है। अच्छा, ये जो टर्म है यहाँ पे पैरेन्काइमेटस आप देख रहे हैं, what is that? Parenchymatous structure के बारे में अगर आपको डीप में जाना है तो आप पार्ट वन और पार्ट टू की वीडियोस देख सकते हैं एल्गी से रिलेटेड। लेकिन अगर शॉर्ट में अगर बताया जाए तो ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं इन सेंटर, ठीक है, ये आपको दिखाई देता है पैरेन्काइमेटस स्ट्रक्चर, यानी कि fully developed like a plant body. तो यह है parenchymatous structure. For example Sargassum, Laminaria, Fucus और माइक्रोसिस्टिस। एक चीज़ और कि लैमिनेरिया गाइज ये वही ऑर्गेनिज्म है एल्गी का, ये वही एल्गी है जिससे आयोडीन एक्सट्रैक्ट किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट इज हाइट। तो जो एल्गीज होते हैं उनकी हाइट काफ़ी वैरी करती है। ये ten, ten microns, sorry, ten metre से ले करके टेन, टेन मीटर के बहुत छोटे भी होते हैं एल्गीज। और जो मैक्सिमम जो साइज़ होता है एल्गी का, जो कि कैल्प, जिसका साइज़ होता है हंड्रेड मीटर ऑनवर्ड्स। आप सोच सकते हैं कि एल्गी कितने छोटे साइज़ से लेके कितने बड़े साइज़ तक एग्जिस्ट करता है, फ्रॉम माइक्रोस्कोपिक टू मैक्रोस्कोपिक, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अच्छा, कौन सा है लार्जेस्ट एल्गी? तो कैल्प है और मैक्रोसिस्टिस है जिसका साइज़ चालीस से सौ मीटर के बीच में एग्जिस्ट करता है, और ने, और नेरियोसिस्टिस होता है जिसका साइज़ बीस से तीस मीटर के बीच में एग्जिस्ट करता है। सच अ ह्यूज साइज, ठीक है। नेक्स्ट है plant body is often differentiated into hold fast, stipe and lamina. जो प्लांट बॉडी होती है BROWN ALGAE की वो डिवाइडेड होती है तीन पार्ट्स में, होल्ड फास्ट, स्टाइप और लैमिना। अब ये होता क्या है, हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कि जब पानी का बहाव काफ़ी तेज़ होता है तो वैसी जगहों पे एल्गी अपने आप को सबस्ट्रेट, सबस्ट्रेटम यानी कि जो नीचे धरा होती है, ज़मीन होती है या बेस होता है, उससे अटैच करने के लिए उसके पास एक ऑर्गेनल होता है, एक, एक ऑर्गन होता है, that, that is called hold fast. ये होल्ड फास्ट इसका काम होता है ज़मीन से अटैच करना एल्गी की बॉडी को, ठीक है। नेक्स्ट इज स्टाइप। तो स्टाइप क्या होता है, ये जो लॉन्ग इलोंगेटेड स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, this is called stipe. Lamina क्या होता है, ये जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं इस टाइप का, ठीक है, ये और ये, ये क्या कहलाता है आपका लैमिना, जिसको हम एक और भाषा में फ्रॉन्ड भी कहते हैं। और फ्रॉन्ड का फंक्शन क्या होता है, फ्रॉन्ड का फंक्शन होता है फोटोसिंथेसिस को कैरी ऑन करना, ठीक है। जैसे आपने एक प्लांट में देखा होगा कि जो लीफ होता है वो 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 ऑर्गन होता है जहाँ पे फोटोसिंथेसिस होता है। उसी तरीके से एल्गी में भी जो फ्रॉन्ड होता है या फिर जो लैमिना होता है वो होता है वो प्लेस जहाँ पे फोटोसिंथेसिस होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कि largest forms often often possess air vesicles और ब्लैडर्स फॉर प्रोवाइडिंग बायोएंस। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। आपसे पूछा जा सकता है कि एल्गीज जिनके पास कोई भी मूविंग के लिए, क्योंकि एल्गीज नॉन मोटाइल होते हैं, उनके पास मूवमेंट के लिए कोई भी ऑर्गेनल नहीं पाया जाता, ऑर्गन नहीं पाया जाता। इन दैट केस जो अपने आप को फ्लोटिंग कंडीशन में एल्गीज रखते हैं वैसा क्यों होता है? तो guys in case of larger algae like Microcystis और केल्प, उनकी बॉडी के अंदर एक बायोएंस पाया जाता है। बायोएंस आपको पता होगा, आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा कि इस वो एक आप उनके पास एक लार्ज वेसिकल्स, एयर वेसिकल्स पाए जाते हैं और ब्लैडर्स पाए जाते हैं जो उन्हें तैरने की शक्ति प्रोवाइड करते हैं पानी के अंदर, and that is called buoyance. Next है सेल वॉल की बात करते हैं। तो सेल वॉल जो होता है, सेल वॉल एल्गी का, उसके अंदर क्या कंपोनेंट पाए जाते हैं? Cellulose, non glucan, non glucan saccharides और फाइकोकोलॉइड्स। ठीक, ये बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट है phycocolloid of brown algae are non sulphated and monosaccharides. जो आपको फाइकोकोलॉइड्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, ये केमिकल, इसका नाम आपको हंड्रेड परसेंट याद रखना है। ठीक है, याद रखना है मतलब याद रखना है, इसलिए क्योंकि ये कंपोनेंट होता है सेल वॉल का किसी भी BROWN ALGAE का। ठीक है, इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है एल्गी के लिए क्योंकि जो एल्गी की पूरी बॉडी है इसी केमिकल पर डिपेंडेंट होती है। कैसे, चलिए देखते हैं। पहले देखते हैं केमिकल बना कैसे होता है। तो फाइकोकोलॉइड दो तीन केमिकल से बना होता है। पहला होता है एलिजिनिक एसिड, दूसरा होता है फ्यूकॉइडिन और तीसरा होता है फ्यूसिन। ठीक, और कुछ ऐसी स्पीशीज़ जो होती हैं जो टाइडल एरियाज़ में रहती हैं, तो फाइकोकोलॉइड का फंक्शन क्या होता है कि ऐसे एरियाज़ जो लो टाइड में रहते हैं, ठीक है, लो टाइड एरिया में जो भी रहती हैं एल्गीज, उनको डेसिकेशन से बचाने का काम करता है कौन? फाइकोकोलाइड। ठीक है, अंडर फ्रीजिंग कंडीशन भी देखा जाए यानी कि लो टेम्परेचर पे, तो ऐसे टेम्परेचर पे जो वाटर करंट है जो बीट करता है यानी लगातार मूवमेंट कराता है रॉक्स के ऊपर एल्गीज को, तो ऐसी इंजरीज से बचाने के लिए फाइकोकोलॉइड का बहुत ही बड़ा रोल होता है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, आपके एग्जाम से भी पूछा जा सकता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है थर्टीन, फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनेल अगर देखा जाए तो क्रोमेटोफोर्स होते हैं फोटो फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनेल, ठीक है, जिनके पास तीन का थाइलकोइड लैमिना पाया जाता है।
चलिए जब हम इतना पढ़ रहे हैं तो एक और चीज़ देख लेते हैं कि क्लोरोप्लास्ट का अगर आपने स्ट्रक्चर देखा होगा गाइस तो कुछ उस टाइप का होता है, ठीक है, एग शेप्ड। इसके अंदर छोटे छोटे डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं जो एक के एक के ऊपर एक अरेंज्ड होते हैं। तो these small circular structures are called thylakoid, ठीक है। और ये जो आप पूरा स्ट्रक्चर देख रहे हैं दैट इज कॉल्ड स्टेना, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और ये जो पोर्शन है यहीं पे केमिकल रिएक्शन होती है फोटोसिंथेसिस की, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है फोटोसिंथेसिक फोटोसिंथेटिक पिगमेंट अगर देखा जाए तो chlorophyll A, chlorophyll C, carotenoids, और कैरोटीनॉइड्स में आता है कैरोटीन्स, जेंथोफिल्स, ये जो है रिस्पॉन्सिबल होते हैं फोटोसिंथेसिस के लिए, यानी ये क्या है फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जो कि एनर्जी को यानी कि सनलाइट को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं। नेक्स्ट है brown colour of algae is due to the presence of large amount of xanthophyll called fucoxanthin. बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आई होप सबको पता भी होगा क्योंकि क्लास इलेवन से आप पढ़ते आ रहे हैं कि जो ब्राउन कलर आप देख रहे हैं एल्गी का, ये किस केमिकल के प्रेजेंस की वजह से होता है, तो that is a kind of xanthophyll और जो उसका नाम है केमिकल का वो है फ्यूकोजेंथिन। कहीं पर भी आपको फ्यूको वर्ड दिखता है आपको झट से रिकॉल करना है फ्यूको मीन्स ब्राउन, ठीक है। रोडो मीन्स what, रोडो मीन्स होता है या एरिथ्रिन मीन्स होता है रेड, ठीक है। सियानो मीन्स होता है ब्लू, ठीक। तो ये सब आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि जो रिजर्व फूड मटेरियल होता है, जो रिजर्व फूड होता है ये एल्गीज की बॉडी में, वो होता है लैमिनेरियन स्टार्च, ठीक है। लैमिनेरियन एक कार्बोहाइड्रेट होता है और साथ ही साथ लिपिड भी पाया जाता है BROWN ALGAE की बॉडी में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है cells possess refractile vacuole for fucosal, that is called fucosal vacuole. ये आपका सेल जो एल्गी होती है BROWN ALGAE, इनकी बॉडी के अंदर एक रिफ्रैक्टाइल वेसिकल होते हैं, यानी कि एक मूवेबल और स्ट्रेचेबल वेसिकल होते हैं जिन्हें फ्यूकोजन वेसिकल कहा जाता है। इन वेसिकल्स के अंदर फिनोलिक केमिकल पाया जाता है जिसे फ्यूकोजन कहा जाता है, ठीक है। अब ध्यान में देने वाली बात यह है गाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है और हो सकता है अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, कोई भी ऐसा कैंडिडेट हो सकता है ये वीडियो कोई भी देख सकता है, तो कोई भी ऐसा बच्चा जो अभी ग्रेजुएशन कर रहा है तो उसके लिए इंपॉर्टेंट है ये चीज़ कि BROWN ALGAE ब्राउन कब दिखाई देता है, ठीक। हमें पता है कि फ्यूकोजेंथिन की के कारण, ठीक है, या आ, ये कलर जो है ब्राउन वो दिखाई पड़ता है, पर फ्यूकोजेंथिन जो होता है कलर लेस केमिकल होता है पानी के अंदर, ठीक। अब ध्यान देने वाली बात क्या है, काफ़ी चमत्कारिक बात भी है कि जैसे ही ये कलरलेस लिक्विड, ठीक है, कलरलेस केमिकल पानी के अंदर रहता है तो ये रहता है कलरलेस, लेकिन जैसे ही ये आता है बाहर सनलाइट के प्रेजेंस में, वैसे ही ये ब्राउनिश या ब्लैक हो जाता है। यानी जैसे ही एयर के एक्सपोजर में आता है फ्यूकोजैन, तुरंत ये ब्राउन कलर में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कंडक्टिंग ट्यूब्यूल्स और trumpet hyphae are present in larger brown algae और कैल्प।
जो लार्जर एल्गीज हैं जैसे कि कैल्प हैं, ठीक है, इनकी बॉडी के अंदर ट्रम्पेट हाइफे पाए जाते हैं। इनका फंक्शन क्या होता है? तो गाइस आपने जैसे प्लांट्स में देखा होगा, प्लांट्स में क्या देखा है आपने, जाइलम और फ्लोएम, ठीक है। और जाइलम और फ्लोएम का फंक्शन क्या होता है? जाइलम का फंक्शन होता है वाटर कंडक्ट करना और फ्लोएम का फंक्शन होता है मिनरल कंडक्ट करना। सिमिलरली जो बड़े एल्गीज होते हैं जैसे कि कैल्प और मैक्रोसिस्टिस, इनकी बॉडी के अंदर भी तो कंडक्टेंट की, कंडक्शन की ज़रूरत पड़ती है ना मिनरल्स और मिनरल्स की। तो ये जो मिनरल कंडक्शन का फंक्शन होता है ये करता है ट्रम्पेट हाइफे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है गाइज। यहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि हर बार हम इंपॉर्टेंट ही क्यों कह रहे हैं, कि जो जो चीज़ें आपके सामने रखी हुई हैं वो बहुत ही छांट कर रखी हुई हैं, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं जो आपका टाइम वेस्ट कर रही हैं उनको हमने ऑलरेडी यहाँ से हटा दिया है, और जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने यहाँ पे मेंशन करा है। तो अगर हम बार बार कह रहे हैं किसी चीज़ पे कि हाँ इस पर फोकस करिए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दैट मीन्स कि ये चुनी हुई चीज़ें हैं, ठीक है। और आपको इन्हें इन्हें बिल्कुल भी अन्यथा में नहीं लेना है। जो चीज़ इंपॉर्टेंट है आप उसका स्क्रीनशॉट ले लें या फिर आप telegram channel से PDF ले सकते हैं, ठीक है। तो ये जो ट्यूब्स होते हैं इनके अंदर सीव सेप्टा पाया जाता है। सीव मतलब छलनी, छलनी कुछ इस टाइप की होती है ना, तो सीव सेप्टा पाया जाता है, यानी कि जो एल्गी की बॉडी होती है उनके एक सेक्शन पे ये जो सेप्टा होता है इन्हीं के अंदर छोटे छोटे छेद होते हैं, that is called sieve septa, ठीक। इनका इनका काम होता है फूड या मिनरल्स को कंडक्ट करना, और जिसका रेट होता है thirty eight to seventy eight centimetre per hour, यानी एक घंटे में thirty eight to seventy eight centimetre ये मूव कराते हैं फूड मटेरियल्स को, ठीक है, या मिनरल्स को। नेक्स्ट पे आते हैं रिप्रोडक्शन की बात अगर करी जाए तो ब्राउन एल्गीज के अंदर जो आपको पता है कि मोटाइल या नॉन मोटाइल स्पोर्स पाए जाते हैं, ठीक है। हम स्पोर्स की बात करें गाइस, ऑर्गेनिजम्स की नहीं। स्पोर्स के अंदर जो स्पोर्स हैं इनके वो मूवेबल होते हैं, लेकिन जो बॉडी होती है इनकी बेसिकली अगर आप देखें तो नॉन मोटाइल होती है, ठीक है। तो जो बोथ मोटाइल और नॉन मोटाइल जो जू स्पोर्स होते हैं, और जो ये जो न्यूट्रल और टेट्रास्पोर और मोनोस्पोर्स के केसेस में अगर आप देखेंगे, ये क्या होते हैं टर्म गाइज, ये हम आगे चल के डिस्कस करेंगे जब हम एक एक जैसे कि क्लेमाइडोमोनस नॉस्टॉक की बॉडी का स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, लाइफ साइकिल पढ़ेंगे, तो हम ये छोटी छोटी चीज़ें वहाँ पे डिस्कस करेंगे, इसलिए आपको थोड़ा भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। तो बेसिकली चलिए आपने आपके मन में एक थोड़ा सा क्यूरियोसिटी होगी कि मोनोस्पोर्स मीन्स व्हाट. ये जो इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है एल्गीज का, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्पोर्स बनते हैं that are responsible for algal development या algal fertilization, sorry algal development या एल्गल फिजन के लिए या फिर इनकी दोबारा डेवलपमेंट के लिए जो रिप्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जब भी एक होता है तो मोनोस्पोर, चार होते हैं तो टेट्रास्पोर, और न्यूट्रल होता है तो न्यूट्रल स्पोर, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है मोटाइल स्पोर्स जो होते हैं, जिन्हें जू स्पोर्स कहा जाता है, वो बाईफ्लैजिलेट होते हैं और इनके पास हेट्रोडोंट फ्लैजिला होता है, यानी कि हेट्रोडोंट हेट्रोडोंट है, सॉरी गाइस यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, हो जाता है कभी कभी क्योंकि क्योंकि ये मटेरियल जब हम लिखते हैं तो थोड़ा थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक आपको दिख जाएगा, तो आप अपने से करेक्ट कर सकते हैं, अगर हमने देखा तो हम करेक्ट करवा देंगे, ठीक है। तो हेट्रोडोंट ये जो है, हेट्रोडोंट मीन्स होता है ये जो आपका ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, यहाँ पे एक जो होता है छोटा फ्लैजिला और दूसरा बड़ा, ठीक है, इसका मतलब होता है हेट्रोडोंट फ्लैजिला। और विप्लाश मीन्स होता है कि इस टाइप का फ्लैजिला जो होता है, ठीक है, ये कहलाता है विप्लाश टाइप, ठीक है, जिसपे आपको लाइनें दिखाई देंगी छोटी छोटी, ठीक है। नेक्स्ट है रिप्रोडक्शन की बात करी जाए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, तो अभी तो हमने ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करी ना, by spore formation, by zoospores, ठीक है, तो ये कहलाएगा आपका ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जहाँ पे टेट्रास टेट्रास्पोर्स, मोनोस्पोर्स ये सब बनते हैं। अच्छा, अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करी जाए तो आइसोगैमी, एनाइसोगैमी और ऊगैमी जो होता है इसके थ्रू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। इन आइसोगैमी और anisogamy both gametes are motile with heterodont flagella and in oogamy only the male gamete are motile and flagellate and the female gamete are non motile. ये भी इंपॉर्टेंट है कि जब आइसोगैमस एक टर्म है, इसका मतलब क्या होता है आप काफ़ी डिटेल में बाद में पढ़ेंगे, लेकिन एक छोटा सा आपके लिए ज़रूरी है जानना, क्योंकि आपके मन में थोड़ा सा जिज्ञासा रहता है ना कि ऐसा ये जो टर्म है इसका मतलब होता क्या है, तो जिज्ञासा ख़त्म होनी चाहिए, वरना जब आप ये चीज़ें नहीं जानते हैं ना तो आपका कॉन्सेप्ट यहीं पे अटका रहता है। यार एक टर्म था आइसोगैमस, इसका मतलब होता क्या है, एनाइसोगैमस होता है इसका मतलब होता क्या है, ऊगैमस होता है इसका मतलब होता क्या है। तो आप कॉन्सेप्ट पढ़ने की जगह इन सब वर्ड्स पे ध्यान देते हो ना, तो चलिए इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं, उसके बाद फिर आगे चल के डीप में डिस्कस करेंगे, ठीक है। आइसोगैमस, गैमी मीन्स होता है गैमेट्स, ठीक है, आइसो मीन्स होता है सिमिलर। तो जब मेल और फीमेल गैमेट बिल्कुल सिमिलर हो, मीन्स फ्लैजिला भी एक जैसा हो और बॉडी भी एक जैसी हो, तो दैट कंडीशन इज कॉल्ड, जब इन दोनों के बीच में कॉन्जुगेशन होता है तो that condition is called isogamy. अच्छा, जब यही डिफरेंट होता है, यानी कि एक बड़ा होता है, ठीक है, और फ्लैजिला एक ही हो, और दूसरा क्या होता है, दूसरा छोटा होता है और फ्लैजिला हो सकता है ना हो या फिर एक हो, तो that condition is called anisogamous, यानी कि दोनों गैमेट्स अलग अलग होते हैं, फीमेल गैमेट और मेल गैमेट दोनों। ऊगैमस क्या होते हैं, जब फीमेल नॉन मोटाइल होती है और मेल मोटाइल होता है, या दोनों में से वाइस वर्सा, ठीक है, that condition is called oogamous condition, ठीक है। आई होप इतना क्लियर हुआ होगा। चलिए लास्ट जो कैरेक्टरिस्टिक है उस पर बात करते हैं। Isomorphic alternation of generation is found in some brown algae.
जो टर्म होता है आइसोमॉर्फिक ऑल्टरेशन मीन्स होता है, मॉर्फिक मीन्स होता है स्ट्रक्चर। जब भी कहीं मॉर्फिंग या मॉर्फ आपको दिखाई दे आपको याद करना है, रिकॉल करना है। मॉर्फ मीन्स होता है स्ट्रक्चर, ठीक है, या एनाटॉमी, और आइसो मीन्स होता है सिमिलर, यानी कि जब भी जनरेशन का अल्टरनेशन होता है, ठीक, यानी जाइगोट फॉर्मेशन से लेकर के बॉडी डेवलपमेंट तक सेम जो है स्ट्रक्चर है बॉडी का वो रहता है, ठीक है, ऑर्गेनिज्म का। तो ये जो एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल भी दिया आपका एक्टोकार्पस, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, डिक्टियोटा देख सकते हैं। Here both the haploid and diploid generations are present and similar in structure in many brown algae. The diploid generation और फेज इज डोमिनेंट. जो डिप्लॉयड कंडीशन है वो डोमिनेंट होती है और जो हैप्लॉयड जनरेशन है that is either microscopic और represented by gametes only. Example Fucus. तो फ्यूकस के केस में गाइज आपको थोड़ा भी वो टेंशनाइज होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लाइफ साइकिल भी हम डिस्कस करेंगे कि, कि कौन सी लाइफ साइकिल होती है, हैप्लोबायोटिक होती है, हैप्लॉन्टिक होती है, डिप्लॉन्टिक होती है, तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, जब हम एक एक ऑर्गेनिजम्स के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। इसलिए आपको थोड़ा भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, हर चीज़ आपको यहाँ पे बताई जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। चलिए ये तो था आपके लिए एक ब्रॉड सा कैरेक्टरिस्टिक, ठीक। अब ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हो, ठीक है, इसको आप झट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, क्योंकि ये है आपके लिए की। अभी तक आपने जो बीस, बीस देखे, बीस के करीब में कैरेक्टरिस्टिक, उसका ये जो निचोड़ है यही है, ठीक। तो इसे हम दोबारा रिपीट नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हमने काफ़ी जो बेसिक चीज़ें थी वो भी डिस्कस कर ली थी। तो आप इसका झट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको रख लीजिएगा अपने एग्जाम्स के टाइम में रिवाइज़ करने के लिए, ठीक है। तो ये भी आपके लिए यहाँ पे किया गया है, यानी कि आपको ये जो इतना बड़ा सा चिट्ठा है ना, इसका <laughs> आपको रिवाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे जस्ट ये जो स्क्रीन है यहाँ पे इसको याद करके एग्जाम्स में जा सकते हैं, तो आपके लिए की का काम करेगा, ठीक है, की नॉलेज का काम करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये भी आपका है छोटा सा रिविजन के लिए छोटा सा स्टेप, ठीक है। यहाँ पे आप क्लोरोफाइटा, फियोफाइटा और रोडोफाइटा के बीच में डिफरेंस याद कर सकते हैं। तो जब आप एग्ज़ाम देने जाएँ तो उसके पहले हम आपको छोटे-छोटे नोट्स भी देते जाते हैं और पीडीएफ आपके पास टाइम नहीं रहता कि एग्ज़ाम देने से पहले आप पीडीएफ देखें, तो इन छोटे-छोटे नोट्स को भी देख के आप अपना जो है नॉलेज को रिकॉल कर सकते हैं। अब देखिए ये जो है एनसीईआरटी का कॉन्सेप्ट हम आप सभी के सामने देने जा रहे हैं, ठीक है। एनसीईआरटी का कॉन्सेप्ट इसलिए देना ज़रूरी है आप सभी को क्योंकि आपको एनसीईआरटी का कॉन्सेप्ट ही ज़्यादातर एग्जाम से पूछा जाता है, ठीक है। तो ये एनसीईआरटी का कॉन्सेप्ट है जिसमें आप देख सकते हैं ये है BROWN ALGAE का स्ट्रक्चर, ठीक है। स्ट्रक्चर में क्या है, होल्ड फास्ट क्या है जो हमने डिस्कस किया था कि ये क्या करता है, बेस के साथ में अटैच करने का काम करता है बॉडी को, ठीक है। ये है डंठल जिसे आप स्टाइप कहते हैं, ये है फ्रंट जिसे आप क्या कहते हैं, लामिना, ठीक। ये होल्ड फास्ट है। ये मिडरिब मीन्स होता है वेन। आपने अगर लीफ का स्ट्रक्चर पढ़ा होगा, ठीक है, तो मिडरिब आप जानते होंगे। ये जो लीफ है इसके बीच का ये जो लाइन होता है दैट इज कॉल्ड मिडरिब, ठीक है। एयर ब्लैडर क्या करते हैं, बायोन्स प्रोवाइड करते हैं, हमने अभी डिस्कस किया था, ठीक है।
और ये है फ्रॉड, ठीक है, फ्राउंड जिसे हमने अभी पढ़ा था, ये टाइप है। तो आपने स्ट्रक्चर देखा तो आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। ये है आपका शॉर्ट, शॉर्ट सा जो एन सी ई आर टी का कॉन्सेप्ट, अगर आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये भी है आपका एन सी ई आर टी का कॉन्सेप्ट। अगर आपको थोड़ा सा भी ऐसा लगता है कि एन सी ई आर टी के कॉन्सेप्ट से हम थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, तो आप इस चीज़ को देखें कि हाँ बुक में भी यही चीज़ दी है और ये आपके एन सी ई आर टी का ही सेक्शन है जो हमने काट कर आप सभी के सामने रखा है, ठीक है। अगर आप चाहें तो हम इसको भी रिवाइज़ कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल हमने काफ़ी डीप में डिस्कस कर लिया है and there is no need to revise all this things, ठीक है। चलिए यहाँ पे अब ये है आपका last section, economic importance of brown algae, ठीक। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको जस्ट यहाँ पे जहाँ से क्वेश्चन पूछने की पूरी उम्मीदें बनती है गाइस, वो ये बनती है। पहला है सेल वॉल का कंपोनेंट याद रखना है, दूसरा स्ट्रक्चर याद रखना है, तीसरा पिगमेंट याद रखना है, और जो चौथी चीज़ है वो आपको याद रखनी है स्टोर्ड फूड मटेरियल, ठीक है। तो चारों चीज़ अगर आप याद रख लेते हैं, इन चारों के साथ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ जो जितनी भी एल्गी आपने पढ़ी हैं सब सब चीज़ों की आपको याद रखना है, ठीक। तो चलिए एक बार देखते हैं economic importance of brown algae और उसके बाद में फिर वीडियो को एंड करते हैं, क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो गई ना, तो यहाँ से कंसंट्रेशन थोड़ा सा हमारा डाइवर्ट हो जाता है। ये चीज़ आप भी नोटिस कर सकते हैं और हम भी नोटिस कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए जितना हो सके पूरी कोशिश की जाती है कि वीडियो आपकी शॉर्ट बने। तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस चलिए देखते हैं। पहला है फूड। एल्गी फूड की तरह इस्तेमाल होता है कब? A number of brown algae are used as food in some countries. कुछ कंट्रीज़ हैं जिनमें एल्गी को फूड की तरह इस्तेमाल किया जाता है। कौन से एल्गी हैं जो खाने की तरह हम यूज़ करते हैं? पहला है लैमिनेरिया, दूसरा है Alaria, Microcystis, Sargassum are brown algae that are use as fodder और फीड, ठीक। तो लैमिनेरिया है, आपको हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था कि लैमिनेरिया से क्या होता है, आयोडीन एक्सट्रैक्ट किया जाता है, और अगर किसी के बॉडी के अंदर आयोडीन की कमी है तो उन्हें डॉक्टर सजेस्ट करते हैं लैमिनेरिया को एज अ फूड लेने की, ठीक है। सॉर्गेसम भी ह्यूमंस, ह्यूमंस भी जनरली यूज़ करते हैं फूड के लिए। ऐसा नहीं कि आपने सब जब फॉडर का टर्म दिया है तो जानवरों के लिए इस्तेमाल होता है, नहीं, ह्यूमंस भी एल्गी को यूज़ कंज्यूम करते हैं भाई, ऐसा भी होता है। नेक्स्ट है falling of ships. Some brown algae get attach to hull of the ships. कुछ ऐसी एल्गीज होते हैं, आपने देखा होगा अगर आपने शिप की यात्रा करी है तो जो एंकर होता है उसके नीचे आपने देखा होगा हल, जो कि शिप को मूव करवाता है, उसकी शिप पे अटैच हो जाती हैं एल्गीज, जैसे कि एक्टोकार्पस हुआ या अदर फ्लोटिंग मासेस जो होते हैं जैसे कि सॉर्गेसम, ठीक है। तो एक नॉइजेंस जो है वैल्यू ऑफ शिप को इसको क्रिएट कर देते हैं, ठीक है। कई कई बार इनकी वजह से कंजेशन भी आ जाती है, तो ये चीज़ें भी हो जाती हैं। नेक्स्ट है आयोडीन। तो फ्यूकस और Laminaria are rich source of iodine और potash is abundant in Microcystis और न्यूरियोसिस्टिस। अब आपको ये भी ध्यान रखना है कि लैमिनेरिया तो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था कि वहाँ से आयोडीन निकाला जाता है और फ्यूकस से। पोटाश भी पाया जाता है माइक्रोसिस्टिक और न्यूरियोसिस्टिस में, ठीक है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे मेडिसिन्स की तरह BROWN ALGAE को कब यूज़ किया जाता है। तो सोडियम लैमिनेरिन सब्सटेंस जो है, जो कि ब्लड कोगुलेंट होता है, ये आपको ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि सोडियम लैमिनेरिन सल्फेट है जो कि ब्लड कोगुलेंट की तरह काम करता है, ठीक। ये निकाला जाता है लैमिनेरिया सो लैमिनेरिया से और एस्कोफाइलम, ठीक। ये है एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी लिए हुए होते हैं। और जैसे कि डरवेल डरविलिया है, हैज़ वर्म एक्सपेलिंग और वर्मीफ्यूज प्रॉपर्टीज़, तो ये सारे जो हैं मेडिसिनल वैल्यू की तरह काम आते हैं। लास्ट है एल्जिनिक एसिड, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको तीन चीज़ें हैं जो यहाँ से आपको याद रखनी है। फूड की तरह तो आपको याद ही हो गया होगा क्योंकि हमने उसको तीन चार बार रिवाइज़ किया था। मेडिसिन की तरह भी याद रखना है और एल्जिनिक एसिड भी याद रखनी है, ठीक है। तो एल्जिनिक एसिड के केस में देखा जाए तो it is phycocolloid which is obtained commercially from Laminaria microcystis Nereocystis Fucus Sargassum etcetera. Alginic acid के केस में एल्जिन एसिड होता क्या है? It is a salt that is used in obtaining emulsions, जैसे आइसक्रीम बनाने में, ऑइंटमेंट बनाने में, टूथपेस्ट, कॉस्मेटिक क्रीम्स और शैम्पूज बनाने में यूज़ होता है इमल्शन। और ये जो इमल्शन है वो निकाला जाता है एल्जिनिक एसिड और सॉल्ट और उसके सॉल्ट से, ठीक। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है seizing textiles, flame proof plastics और security glass, formation of pills and surgical threads के लिए भी एल्गीज को यूज़ किया जाता है, ठीक है। कौन से? लैमिनेरिया, माइक्रोसिस्टिस और न्यूक्रोसिस्टिस और फ्यूकस और सॉर्गेसम, ठीक है। इनसे एल्जिनिक एसिड निकाला जाता है जिसका सॉल्ट यूज़ किया जाता है इमल्शन बनाने की, और इमल्शन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है आइसक्रीम के लिए, ऑइंटमेंट के लिए। ऑइंटमेंट क्या होता है? दवा या मलहम, ठीक। टूथपेस्ट बनाने के लिए, कॉस्मेटिक्स बनाने के लिए, क्रीम्स बनाने के लिए, शैम्पूज बनाने के लिए, ठीक है। तो गाइज़ ये ख़त्म होती है आज की वीडियो, और ये है हमारा लिंक, ठीक है, जो आपको मिल जाएगा हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक। तो इस लिंक पे क्लिक करके आप अटैच हो सकते हैं हमारे चैनल के साथ में। और आपका चैनल अगर आप चाहें तो सर्च बॉक्स जो होता है टेलीग्राम का, वहाँ पे आप सर्च बॉक्स में डाल दीजिएगा TARGET TET 1, तो वहाँ पे आप हमारे चैनल से ऐड हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ख़त्म होती है हमारी आज की कॉन्सेप्चुअल वीडियो। आई होप आपको पसंद आई होगी। और गाइस कोई ऐसी, ऐसा टॉपिक है जो आपको डिस्टर्ब करता है, आपको लगता है कि कंटेंट है जो यहाँ पे आप, आप तक गलत तरीके से पहुँचाया गया, या फिर आपको लगता है कि कोई चीज़ है जो अनएक्सपेक्ट, जो यूज़फुल नहीं है, तो आप, या फिर इनअप्रोप्रिएट है, तो आप शालीनतापूर्वक कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको अदर कोई, कोई और टॉपिक के बारे में कोई चीज़ पूछनी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। एक चीज़ और गाइस कि काफ़ी मेहनत के साथ में ये वीडियो बनाया जाता है, कंटेंट दिया जाता है, इसको कलरफुल बनाया जाता है, तो काफ़ी मेहनत लगती है, तो एक लाइक तो बनता है बॉस अगर आपको पसंद आता है तो, ठीक है। नहीं पसंद आता तो कोई बात नहीं, डिसलाइक भी कर सकते हो आप, it is totally dependent on you.
तो चलिए मिलते हैं कुछ और कॉन्सेप्चुअल वीडियोस के साथ में, तब तक अमृता को दीजिए इजाज़त। Bye bye.